मैंने अपने समय में भी दो बार करा, जब मैं शिक्षा समिति का चेयरमैन था तब भी कराया, इवन वर्चुअल मेगा पीटीएम भी हमने कराया जो आज तक कोई नहीं करा पाया। क्या है, इन लोगों का प्रचार करने का तरीका थोड़ा अलग है। ये चीज़ों को उस तरह से, क्योंकि कहीं ना कहीं जो डिजिटल मीडिया है वो इनके फेवर में है, जो प्रिंट मीडिया है वो इनके फेवर में रहता है। इनके पास तो दिल्ली का खजाना लुटाने के लिए काफ़ी बजट है, क्योंकि ये काम कम करते हैं, पत्राचार और प्रचार ज़्यादा करते हैं। आम आदमी पार्टी में गए थे केजरीवाल जी से प्रेरित होकर के, लेकिन उनको उस तरह का वहाँ कुछ नहीं लगा। उनके साथ सौतेला व्यवहार, बहुत ये कहने को सब लोग कहते भी हैं जो आम आदमी पार्टी से जा, जाते हैं फिर वापस आते हैं, उनको सबको पता है कि वहाँ किसी की कोई सुनवाई नहीं है।
आंख में तो दम कर रखा है आपकी।
नहीं नहीं, कुछ नहीं कर रहा है। ये पढ़े लिखे जो लोग हैं, अपने आप को कहते हैं मैं पढ़ा लिखा मंत्री हूँ, मुख्यमंत्री हूँ, लेकिन उनका व्यवहार और उनकी कार्यशैली है जो अनपढ़ और गंवार से भी बुरी है। आपको किसी की अगर पढ़ाई लिखाई की एक्चुअल में डिग्री देखनी है तो उनके विकास के काम, उनके विकास की गति, उनके विकास की सोच, देश को आगे बढ़ाने की सोच से कंपेरिजन करना चाहिए।
कल दिन भर एक खबर चली दिल्ली से कि आम आदमी पार्टी की एक पार्षद ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। तो वहीं आज अखबारों को पलटा तो पता चला कि आतिशी, जो कि शिक्षा मंत्री है दिल्ली सरकार में, और साथ ही साथ डॉक्टर शैली ओबराय जो कि दिल्ली की अभी मेयर हैं और मेयर के चुनाव होने हैं, फिर से पार्टी ने उन्हीं को उम्मीदवार भी बनाया है। इन दोनों की तस्वीर और साथ ही साथ एक घोषणा कि एमसीडी यानी कि दिल्ली नगर निगम के स्कूलों में पहली बार मेगा पीटीएम होगी। ये अपने आप में बड़ा विचित्र लगता है कि देश आज़ादी का पचहत्तरवां वर्षगांठ मना चुका है, अमृतकाल में हम प्रवेश कर चुके हैं और उसके बाद नगर निगम जो कि प्राथमिक शिक्षा का एक विभाग है, वहाँ पहली बार मेगा पीटीएम हो रही है, जो कि बेहद ज़रूरी है। तो ये जानने के लिए मैं पहुँचा हूँ दिल्ली के पूर्व मेयर और साथ ही साथ शिक्षा समिति के पूर्व चेयरमैन मुकेश सूर्यान के पास। उन्होंने भी एक साल तक दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था में अपना योगदान दिया है। भाई साहब, आप लोगों ने मेगा पीटीएम नहीं करवाया, बताइए पहली बार आम आदमी पार्टी को मेगा पीटीएम करवाना पड़ रहा है निगम के स्कूलों में।
देखिए प्रभात जी, मैं आपको बताऊं कि ये सरकार जो है ना, सरकार झूठी है, सरकार के लोग झूठे हैं, उनके जो प्रतिनिधि हैं वो झूठे हैं। निगम में तो मेगा पीटीएम मैंने अपने समय में भी दो बार करा, जब मैं शिक्षा समिति का चेयरमैन था तब भी कराया, इवन वर्चुअल मेगा पीटीएम भी हमने कराया जो आज तक कोई नहीं करा पाया। जो ये सरकार शिक्षा के नाम पर ढोल बजा रही है, जिनके शिक्षा मंत्री शराब घोटाले में जेल में बंद है, लेकिन क्या है, इन लोगों का प्रचार करने का तरीका थोड़ा अलग है। ये चीज़ों को उस तरह से, क्योंकि कहीं ना कहीं जो डिजिटल मीडिया है वो इनके फेवर में है, जो प्रिंट मीडिया है वो इनके फेवर में रहता है और लिखने में इनकी इनके लिए लिखता है, लेकिन ये गलत है। जब मैं मेयर था तब भी हमने मेगा पीटीएम दो बार कराया है, और जब मैं एजुकेशन कमेटी का चेयरमैन था शिक्षा समिति का, तब मैंने वर्चुअल मेगा पीटीएम कोविड के दौरान कराया था, जब कोविड था। उसके बाद हमने मेगा पीटीएम भी कराया। तो ये तो सरासर गलत है कि पहली बार होगा। हाँ, उन्होंने एक नई हेडलाइन दी है कि इस बार हम जो दिल्ली सरकार और निगम के स्कूलों में मेगा पीटीएम इकट्ठी कराएंगे।
मेगा पीटीएम निगम के स्कूलों में पिछले पाँच सालों से लगातार हुआ है और अच्छे लेवल पे हुआ और अच्छी निगम ने जो मैं, जब मैं शिक्षा समिति का चेयरमैन था तो मैंने चैलेंज भी किया था शिक्षा मंत्री जी को कि एक तरफ आपकी पंद्रह हज़ार करोड़ की शिक्षा का बजट है, एक तरफ हमारे पास निगम में लगभग मात्र हम सौ डेढ़ सौ करोड़ रुपए को लेकर के जूझ रहे हैं और आपसे दस परसेंट हम मांग रहे थे उस टाइम पे कि जो आपका शिक्षा का बजट उसका दस परसेंट निगम को दे दीजिए, फिर हम दिखाते हैं कि निगम में शिक्षा किस तरह से। और उसके बाद हमने इस तरह से बड़े बदलाव भी किए और दिल्ली के अंदर निगम की प्राइमरी एजुकेशन में एक मतलब एक भारी बदलाव को लेकर के आए हम लोग और हमने निगम में लगभग करीबन तीन लाख बच्चों को बढ़ाने का काम भी किया था।
ये उस वक्त एक चीज़ मैं पूछना चाहता हूँ, जैसे आप लोगों ने मेगा पीटीएम करवाया, वो तो खबरों में नज़र नहीं आया, यहाँ तो अनाउंसमेंट होती है और खबर बन जाती है, तो आप लोग ऐसे बयान देते क्यों नहीं है? क्योंकि पत्रकार तो वो छापेंगे ना जो सामने स्टेटमेंट दिया जाएगा।
नहीं, मेरे पास समय के अखबार की न्यूज़ भी है, कटिंग भी है। मेगा पीटीएम काफ़ी अच्छे से लेवल पे हुआ था और न्यूज़पेपर ने भी उसको काफ़ी पब्लिश किया था। वो बात दूसरी है कि हम भेजते काफ़ी बड़ा आता छोटा, इनका छोटा बड़ा हो जाता है। कहीं ना कहीं ये भी निगम में एक बजट का अभाव था क्योंकि हमारे पास इस तरह का बजट नहीं था। इनके पास तो दिल्ली का खजाना लौटाने के लिए काफ़ी बजट है क्योंकि ये काम कम करते हैं, पत्राचार और प्रचार ज़्यादा करते हैं। लेकिन हमारे पास सारा पूरा डेटा है, रिकॉर्ड्स हैं, जितने बार भी हमने मेगा पीटीएम कराया है, जो कार्यक्रम किए, वो सब चाहें तो हम जानकारी के लिए आम आदमी पार्टी को भेज सकते हैं।
कोविड के दौरान मैंने जब दिल्ली के नगर निगम स्कूलों की कवरेजेस की थी तो उस दौरान हमने एक स्टेटमेंट देखा था कि एक लाख ग्यारह हज़ार तक का आंकड़ा आप लोगों ने पब्लिश किया था कि आपने दिल्ली नगर निगम के स्कूलों में दाखिले करवाए हैं। अब कह रहे हैं कि हम मास लेवल पे दिल्ली नगर निगम स्कूलों में दाखिले करवाएंगे, क्या ये भी एक प्रचार तंत्र का तरीका है?
देखिए, चलो स्कूल ड्राइव, जो स्कूल एडमिशन ड्राइव मैंने चलाया था उसमें एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह का जो आंकड़ा था वो सितंबर तक का था। उसके बाद हमने उसको कंटिन्यू दिसंबर तक किया तो लगभग दो लाख उनतीस हज़ार बच्चे मैंने वो दाखिल किए थे उस टाइम पे, नए नए एडमिशन किए थे। उसके बाद जब मैं मेयर बना तो मैंने उस ड्राइव को कंटिन्यू किया और उस समय भी हमने लगभग दो लाख बच्चों को निगम के स्कूल में नए दाखिले कराने का काम किया था। और वो यही बच्चे थे जो दिल्ली सरकार के स्कूलों से नाम काट कर, जो पब्लिक स्कूल जो दिल्ली सरकार जिनको कहती कि हमारे स्कूल से, उनसे नाम कटवा करके निगम के स्कूल में आकर के दाखिला लेने का काम कर रहे थे। उनमें एक हमारा सागरपुर का निगम स्कूल भी है जिसको मैंने मॉडल स्कूल बनाया, उसमें भी लगभग आज दो हज़ार बच्चे पढ़ रहे हैं।
अच्छा, एक और सवाल उठता है मुकेश जी कि दिल्ली नगर निगम की स्कूल की कई फुटेजेस आजकल आ रही हैं, शिक्षा मंत्री जी दौरा कर रही हैं और वो स्कूल की बदहाली की, खस्ता हाल की तस्वीरें पब्लिश करके आपके शासन, जो कि पंद्रह साल लंबा शासन रहा, उसकी बदहाली को लोगों के सामने प्रस्तुत कर रही हैं। कहाँ से आ रही हैं वो तस्वीरें?
देखिए, ये अगर इस तरह की तस्वीरें लेकर के आए, पहली बात तो इनकी मानसिकता की ये प्रॉब्लम है। अगर ये बदहाली भी है तो इसका कारण मात्र एक आम आदमी पार्टी है, दिल्ली सरकार है। कहीं ना कहीं राज्य सरकार के अधीन दिल्ली की शिक्षा थी और निगम भी था। निगम को के साथ जिस तरह से सौतेला व्यवहार किया, निगम का पैसा नहीं दिया, लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए निगम ने इनसे लेना है। अगर ये पैसा टाइम पे दिया होता तो भी डेवलपमेंट के काम होते, स्कूल की बिल्डिंगें भी बनती, नई चीज़ें होती, नए स्कूल्स बनते, उनको रिपेयरिंग किया जाता। लेकिन बजट का अभाव होने के कारण हमने स्कूलों के बच्चों की शिक्षा खराब ना हो, उनकी पढ़ाई ना छूटे, उस पर ध्यान दिया और जो सरप्लस थोड़ा बहुत समय जब मिलता था, पैसा बचता था तो स्कूल को सुधारने का काम भी किया था। उस टाइम पे मैंने अनेकों एनजीओ के माध्यम से, सीएसआर के फंड्स के माध्यम से स्कूलों में जो व्यवस्था की जो प्रॉब्लम्स थी, जो पानी को लेकर इशूज़ थे, जो वाटर कूलर को लेकर इशूज़ थे या बेंचेस को लेकर के इशूज़ थे, इवन हमने टैब भी उस टाइम देने का काम किया। तंगी के हाल में भी हमने अच्छी एक शिक्षा को सुधारने का काम किया था। आज आम आदमी पार्टी कहती है कि इन्होंने 1700-1800 करोड़ का बजट दिल्ली की एमसीडी शिक्षा का रखा, उसका 400 करोड़ रिलीज़ कर दिया। मुझे विश्वास नहीं होता क्योंकि लोग हमारे समय में भी सिर्फ पेपर में निकाल दिया करते थे कि हमने 10 करोड़ दे दिया, हमने 15 करोड़ दे दिया, लेकिन वो पैसा आता नहीं था। तो उसकी कहीं ना कहीं बद्दुआएँ भी मनीष सिसोदिया जी को लगी है।
अच्छा, दुआएं लगी हैं। एक और चीज़ है कि प्राथमिक एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने मेरे सामने ही इस चीज़ को कहा था कि आप लोग न्यू एजुकेशन पॉलिसी को निगम स्कूलों में इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। आपके घर के पास ही स्कूल है, क्या स्थिति है अभी उस प्रोजेक्ट की?
देखिए, जब तक मैंने उसको देख रहा था तो वो स्कूल और प्रोजेक्ट बहुत अच्छी दिशा में काम कर रहा था और आज लगभग पूरी दिल्ली में निगम का जो स्कूल है हमारा, जो स्कूल को मैंने, जो मेरे वार्ड में होता था, जिसको मैंने उस समय हैंडल किया था, तो आज मुझे लगता है कि पूरी दिल्ली में नंबर वन स्कूल्स हैं, क्योंकि वो पूरा स्कूल हाईटेक है, उसमें सब बच्चे बाईस सौ तेईस सौ बच्चे पढ़ रहे हैं, स्मार्ट क्लास हैं, बोर्ड्स हैं, मतलब स्कूल्स में किसी भी तरह की पब्लिक स्कूल से उसको कंपेयर किया जा सकता है। पब्लिक स्कूल से भी अच्छा प्लेटफॉर्म और इंफ्रास्ट्रक्चर स्कूल में है। तो मुझे लगता है कि सभी पार्षद या आम आदमी पार्टी आज इस तरह का इनिशिएटिव लेगी तो वाकई में कहीं लगता है कि इनको लगता है कि दिल्ली की बद्दुआ से वाकई में ही बचना है, तो इनको लेकर के ज़मीन पर आकर के काम करना चाहिए।
देखिए, हम पहले का नहीं जानते, लेकिन 2020-21 के दौरान चूंकि निगम में काफ़ी आर्थिक तंगी थी तो मीडिया का पूरा जो ध्यान था वो दिल्ली नगर निगम पे की एक एक एक्टिविटीज़ पे था और मेगा पीटीएम और virtual PTM, mass admission drive और स्कूलों के अंदर जिस तरीके के परिवर्तन हो रहे थे, चाहे वो स्कूलों की पेंटिंग्स का चेंज होना हो, एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना हो, ये कहीं ना कहीं खबरों का, खबरों में रहा। लोगों की स्मृति में ये सारी चीज़ें बहुत समय तक नहीं रहती। आप लोगों के द्वारा जब ये स्टेटमेंट दिया गया तो रिटेलिएट क्यों नहीं किया गया कि देखिए मेगा पीटीएम तो हम पहले करवा चुके हैं, वर्चुअल पीटीएम तो हम पहले करवा चुके हैं।
नहीं, देखिए, जो जिस लेवल पे जो चीज़ें हो रही हैं उस लेवल पे पार्टी की तरफ से भी इसका संज्ञान लिया गया है और हमारे जो प्रवक्ता उन लोगों ने इसको कंटेम्प्ट किया है और इस तरह की झूठी खबरों को भी जिस तरह से प्रचार करते हैं उसका भी हमने विरोध किया है। और हम लोग आज भी अलग-अलग चैनल के माध्यम से, अलग-अलग प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमारे सभी कार्यकर्ता इसका इसका कंटेम्प्ट कर रहे हैं, इसका जनता को बता भी रहे हैं कि ये पहली बार नहीं हुआ है, ये लगातार जब निगम में बीजेपी के लोग थे या बीजेपी के पार्षद थे या बीजेपी सत्ता में थी, और ये तो एक पार्ट प्रक्रिया है कि हर साल होना ही होना होता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। दो बार पहले एक बार होती थी, हमने इसको दो बार शुरू किया कराने के लिए। उससे पहले जब कोविड था मैंने वर्चुअल कराया, तो हमने नई चीज़ें नया एड ऑन किया, इन लोगों ने नया कुछ नहीं किया। ये सब मेरी इनसे गुजारिश है कि जितना इंफ्रास्ट्रक्चर हमने बनाया, जो सिस्टा, जो व्यवस्था हमने बना करके रखी थी, अगर ये उसी को मेंटेन कर जाते हैं तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। मुझे लगता है कि ये उसको मेंटेन ना करके सब चीज़ों को डिस्टर्ब करने का काम कर रहे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं स्थिति खराब होएगी।
चलिए, एक और चीज़, अभी हाल ही में जो है आम आदमी पार्टी की एक पार्षद भाजपा में शामिल होती है, आपके घर के समीप ही उनका भी वार्ड है। वो लोग लगातार आरोप लगाते रहे हैं जिस दिन से चुनाव समाप्त हुए हैं कि भाजपा उनके पार्षदों को तोड़ने का प्रयास कर रही है। ऐसे संकेत तो नजर आ रहे हैं अब।
नहीं, इसमें कोई तोड़ नहीं रहा है किसी को, ये तो सबकी अब अपनी विचारधारा है। वो पहले भी भाजपा में ही थे, जो दो दोनों हस्बैंड वाइफ जिन्होंने ज्वाइन किया है, वो पहले भी भाजपा के कार्यकर्ता थे। वो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी में गए थे केजरीवाल जी से प्रेरित होकर के, लेकिन उनको उस तरह का वहाँ कुछ नहीं लगा। उनके साथ सौतेला व्यवहार, बहुत ये कहने को सब लोग कहते भी हैं जो आम आदमी पार्टी से जा, जाते हैं फिर वापस आते हैं, उनको सबको पता है कि वहाँ किसी की कोई सुनवाई नहीं है। आम आदमी पार्टी में सिर्फ केजरीवाल जी का फरमान चलता है, बाकी किसी कार्यकर्ता की कोई सुनवाई। इसलिए सभी पार्षद दुखी होकर एक एक कर करके सब लोग वापस भाजपा में आ, आ रहे हैं। और आने वाले समय में मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी में चुनिंदा लोग ही बचेंगे जो आम आदमी पार्टी के साथ जाएंगे, जो भ्रष्टाचार में लिप्त होंगे वही उसी पार्टी में काम करेंगे। जो ईमानदार पार्षद हैं, जो मेहनती पार्षद हैं, जो जो संगठन के लिए काम करना जानते हैं, जो संगठन क्या चीज़ होता है, जिनको संगठन का महत्व है, वो ओबियसली सब लोग भाजपा में काम करेंगे।
मुकेश जी, एक और सवाल जो बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है कि जब भी आ, किसी इस तरीके का माहौल क्रिएट होता है, जब आम आदमी पार्टी या उनके कुछ बड़े नेता फंसने की आ, फंसने की ओर अग्रसर होते हैं, चाहे सीबीआई समन भेज दे या जेल जाना हो, तो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर वो हमलावर हो जाते हैं और कहते हैं कि केंद्र सरकार उनको कार्य नहीं करने दे रही, उनकी अच्छी योजनाओं से वो घबरा गई हैं, और बाकायदा विधानसभा का एक सत्र बुला के प्रधानमंत्री को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। इस पर आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, इनको मालूम है कि बाहर जनता में जाकर बोलेंगे तो जूते पड़ेंगे, इसलिए सदन का सहारा लेकर के हाउस के अंदर ये अपने विधायकों के दल बल के साथ में वहाँ पर पे बोलने की हिम्मत करते हैं। लेकिन केजरीवाल जी को मालूम है अगर मोदी जी के खिलाफ वो जनता में आकर के या अपनी किसी मीटिंग में बोलेंगे तो जूते पड़ेंगे, इसलिए वो सदन का सहारा लेते हैं। और हमारे विधायकों को भी वहाँ से बाहर कर दिया जाता है मार्शलों के द्वारा, तब बंद कमरा दरवाज़ा करके बोलते हैं, उसके बाद फिर वीडियो को वायरल करते हैं। लेकिन जनता इनकी नस नस को जान चुकी है। मोदी जी के साथ पूरा देश, पूरा विश्व, आज वो विश्व के लीडर हैं और हम सबको गर्व होता है कि हम भारतीय जनता पार्टी के मोदी जी के सिपाही हैं। तो मोदी जी का और केजरीवाल जी का कोई कंपेरिजन नहीं है। केजरीवाल जी अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए मोदी जी पर अननेसेसरी कटाक्ष करते हैं जो उनको शोभा नहीं देता, इसलिए देश की जनता भी आज केजरीवाल को धुतकार रही है।
पॉलिटिक्स में परसेप्शन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है सर। अब तक आप लोगों के पास ये कहने को था कि देखो हम तो दिल्ली की सरकार में थे नहीं, तो कांग्रेस को हराया उन्होंने, हमें नहीं हराया, जबकि दो बार तो आप कंटेंडर रहे हैं, ठीक है।
उसके अलावा अगर आप देखा जाए तो पंजाब के अंदर भी आप लोग यही चीज़ कह देते हैं, फिर कहते थे वो गुजरात में हार गए हमसे वो, गोवा में हार गए हमसे वो, लेकिन दिल्ली नगर निगम में तो आम आदमी पार्टी ने भाजपा को पटकनी दे दी और वो लगातार इस चीज़ को जनता के समक्ष रख रहे हैं कि बीजेपी को अगर कोई हरा सकता है तो वो हम हरा सकते हैं। हमने गुजरात में सेंधमारी कर दी, गोवा में सेंधमारी कर दी, और प्रधानमंत्री के रूप में अपने आप को arvind kejriwal प्रोजेक्ट कर रहे हैं। क्या लगता है कि वो विपक्षी एकता जो वो बनाने का प्रयास कर रहे हैं उसमें वो सफल हो पाएंगे?
वो कभी सफल नहीं होंगे। केजरीवाल जी काम कम करते हैं, ढंढोरा ज़्यादा पीटते हैं, हल्ला मचाते हैं, काम कोई करते नहीं है। हाँ, बस मोदी जी के नाम पर अपना प्रचार करने में उनको महारत हासिल है और उसका मुझे लगता नहीं उसको उसका उनको बहुत ज़्यादा श्रेय मिलने वाला है, क्योंकि दिल्ली और देश और दुनिया की जनता सब जान चुकी। और केजरीवाल जी के बारे में तो मैं, मेरे से आप ना ही पूछे तो सबको मालूम है कि कब किस चीज़ की कसम ये खा लेते हैं, उसके बाद फिर उस बात पर टिकते नहीं हैं। तो मुझे लगता है कि हमें केजरीवाल जी के विषय में ज़्यादा बात करके अपना समय और आपका समय जो कीमती समय है वो ख़राब नहीं करना चाहिए।
नहीं, ऐसे आप छोड़ नहीं सकते। आज नीतीश जी मिल रहे हैं, तेजस्वी जी मिल रहे हैं, बाकायदा राहुल जी के लिए वो ट्वीट्स कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अगर डेमोक्रेसी को बचाना है तो मोदी को हटाना है। बाकायदा प्रधानमंत्री की डिग्री मांगी जाती है, एक राजा की कहानी सुनाई जाती है जो कि अनपढ़ है। नाक में तो दम कर रखा है आपकी।
नहीं नहीं, कुछ नहीं कर रहा है। ये पढ़े लिखे जो लोग हैं अपने आप को कहते हैं मैं पढ़ा लिखा मंत्री हूँ, मुख्यमंत्री हूँ, लेकिन उनका व्यवहार और उनकी कार्यशैली है जो अनपढ़ और गंवार से भी बुरी है। आपको किसी की अगर पढ़ाई लिखाई की एक्चुअल में डिग्री देखनी है तो उनके विकास के काम, उनके विकास की गति, उनके विकास की सोच, देश को आगे बढ़ाने की सोच से कंपेरिजन करना चाहिए। और प्रधानमंत्री जी की बात रही डिग्री की, तो केजरीवाल जी को कोई हक नहीं है उनकी डिग्री मांगने का, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने अपने काम से और अपने व्यवहार से प्रूव कर दिया है कि वो कितने काबिल हैं।
चलिए एक अंतिम सवाल, लगातार ये प्रश्न उठते ही रहे हैं कि ये निगम वाली जो सरकार आम आदमी पार्टी की है वो कितने दिन चलेगी, क्योंकि आम आदमी विधानसभा में तो आप बहुत दूर हैं, बहुत मतलब कि बहुमत के आंकड़े के आसपास भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। यहाँ तो लेकिन तीस का ही अब फर्क रह गया है, वो भी कम हो गया, एक सौ छत्तीस से एक सौ चौंतीस पहुंच गए हैं वो, और आप एक सौ चार से एक सौ छह पहुंच गए। कब तक ये सरकार चलेगी आम आदमी पार्टी की?
देखिए, तो आम आदमी पार्टी को ही देखना पड़ेगा, उनको अपने पार्षदों को संभालने की ज़रूरत है, उनको से, उनके साथ सही व्यवहार करने की ज़रूरत है। पार्षद के साथ कोई दलबल कानून नहीं लगता है और पार्षद को पूरा अधिकार होता है, वो कहीं भी जाकर अपनी बात कर सकता है, किसी भी दल में जाकर के वोट कर सकता है। अगर पार्षदों, आम आदमी पार्टी के पार्षदों को लग रहा है कि भाजपा निगम को अच्छे से चला सकती है, अच्छा ठीक कर सकती है, तो इसलिए आगे वो हमारे साथ आकर के जुड़ रहे हैं और वो हमें वोट करेंगे। और आने वाले समय में जब उनको लगता है कि अब केजरीवाल से निगम नहीं संभलने वाला, सिर्फ भ्रष्टाचार करेंगे, तो मुझे लगता है आने वाले समय में सभी पार्षद भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय हमें देने के लिए। इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।